नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा अपनी इस वीडियो में लेकर आई हूँ class 11th के painting students के लिए chapter नंबर 9 भारतीय कांस्य मूर्तियाँ। दोस्तों ये आपके सेकेंड टर्म syllabus में है। तो कांस्य धातु से जो मूर्तियाँ हमारी बननी प्रारंभ हुई थी वो हमें मिली थी सबसे पहले सिंधु सभ्यता से, जो कि कांस्य नर्तकी की मूर्ति हमें मोहनजोदड़ो नामक जगह से प्राप्त हुई थी। उसके बाद इस तरह की कांस्य मूर्तियाँ भारत में अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से बनाई गईं और इनको बनाने के लिए हम यूज़ करते थे मधुशिष्ट शैली का। मधुशिष्ट शैली क्या होती है? उसके अंदर क्या होता है कि एक मोम से पुतला तैयार किया जाता है और उसके ऊपर धातु की परत चढ़ाई जाती है और उसके बाद उसको गर्म कर दिया जाता है, जिससे क्या होता है कि धातु के गर्म होने से अंदर का जो मोम है वो पिघलने लगता है और इस तरह से सांचा तैयार हो जाता है। इसको मधुशिष्ट शैली बोलते हैं। तो एक बार बात कर लेते हैं कांस्य मूर्तियों के बारे में। तो जैसे कि मैंने बताया सिंधु घाटी से इसका इतिहास शुरू हुआ था और कांस्य की मूर्तियाँ कुछ मिली थी जिसके अंदर नर्तकी, रथ और सांड की मूर्ति थी। धातु विज्ञान, धातु को पिघलाने की कला का जो ज्ञान था वो सैंधव सभ्यतावासियों को था। और इस तरह से बाकी जो मूर्तियाँ हम यहाँ पर देख रहे हैं ये सैंधव सभ्यता की कांस्यकालीन मूर्ति हैं, जिसमें कि ये सांड मोहनजोदड़ो से मिला था, ये कांस्य नर्तकी भी मोहनजोदड़ो से मिली थी और महाराष्ट्र से ये रथ प्राप्त हुआ था। इसके अलावा कुछ कांस्यकालीन मूर्तियां आपको यहाँ पर देखने मिल रही है। ये है बोधिसत्व मंजूश्री जो 9वीं शताब्दी हमें कश्मीर से मिली है। ये है कालिया कृष्ण जो चोलकालीन मूर्ति तमिलनाडु से मिली है। ये गणेश की मूर्ति है जो 7वीं शताब्दी में कश्मीर से प्राप्त हुई है। और ये जैन तीर्थंकर की मूर्ति है जो दक्षिण भारत मैसूर से हमें 10वीं से 11वीं शताब्दी में प्राप्त हुई है। तो जैन तीर्थंकर, बुद्ध, बोधिसत्व व हिंदू देवी देवताओं की आकर्षक मूर्तियां भारत के अलग-अलग भागों से प्राप्त हुई हैं, जो कि कुषाण काल में, गुप्त काल में, उत्तर गुप्त काल में, ईसा की दूसरी शताब्दी से लेकर लगभग 7वीं शताब्दी तक की हैं। और इस तरह से मूर्ति निर्माण की प्रक्रिया आज भी जारी है। बहुत सी विख्यात मूर्तियों का निर्माण दक्षिण भारत में ईसा की 7वीं शताब्दी से लेकर 12वीं शताब्दी के बीच चोल व पल्लव शासनकाल में हुआ, जिसमें हमारी दो मूर्तियां बनी, एक है नटराज मूर्ति और एक है देवी उमा की मूर्ति। तो हमारे syllabus में इस बार है नटराज का मूर्ति शिल्प, देवी उमा इस बार हमारा मूर्ति शिल्प syllabus में नहीं है, तो हम पढ़ेंगे नटराज की मूर्ति के बारे में। इसके अलावा कुछ मूर्ति शिल्प कांस्य की यहाँ पर आपको दी गई हैं, जैसे कि गणेश आपको नजर आ रही है, सुल्तानगंज बिहार से प्राप्त बुद्ध मूर्ति जो 7वीं 8वीं शताब्दी की है, और शिव परिवार जो हमको मिला है गया बिहार से 10वीं शताब्दी का।
तो दोस्तों बात कर लेते हैं, आ, ये धातु डालने की प्रक्रिया हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इससे हमसे कुछ पूछा नहीं जाएगा एग्ज़ाम में। तो हम पढ़ेंगे दक्षिण भारतीय कांस्य मूर्तियों का अध्ययन, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे नटराज मूर्ति को। तो ये नटराज मूर्ति चोल तथा पल्लव शासक शासकों के दौरान की है और ढलाई प्रक्रिया से इस मूर्ति को बनाया गया है, जैसा कि मैंने बताया था। तो सब नटराज की मूर्ति जगह जगह पर बनी, बहुत जगहों पर बनी, लेकिन जो चोल काल में नटराज की मूर्ति बनी वो सर्वश्रेष्ठ है। इसको मैं थोड़ा सा आपको ऐसे बड़ा करके दिखाना चाहूँगी। तो ये है नटराज की मूर्ति। इसके बारे में अगर हम बात करते हैं तो एक पुरुष आकृति जो कि भगवान शिव की है, क्योंकि नटराज भगवान शिव का ही स्वरूप माना जाता है, को नृत्यरत मुद्रा में दिखाया हुआ है। उनका सीधा पैर एक राक्षस के ऊपर है और जो उनका उल्टा पैर है वो एक अग्नि, ये जो चारों तरफ आपको दिख रहा है तो ये अग्नि ज्वाला एक चारों तरफ उनके है। उनके बालों को दोनों तरफ दिखाया गया है लटाओं में, जो कि फैले हुए हैं। उनके चार हाथ दिखाए गए हैं अलग-अलग मुद्राओं में। एक हाथ से वो डमरू बजा रहे हैं, गले में सांप उनको दिखाया गया है, सर पर मुकुट है। इस मूर्ति से हमें क्या पता चलता है और कब निर्माण हुआ, कैसे निर्माण हुआ, देख लेते हैं। तो ये तंजावुर तमिलनाडु से हमें मिली है, कांस्य मूर्ति है, किसने बनाया है पता नहीं, लेकिन राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखी हुई है और ये बारहवीं शताब्दी का मूर्ति शिल्प है। तो कांस्य की मूर्ति में भगवान शिव ने अपने दाएं पैर पर संतुलन स्थापित किया हुआ है। अपस्मारा जो आ, उनके सीधे पैर के नीचे एक दैत्य है, उसका नाम अपस्मारा है, जो बुराई और अज्ञान रूपी दैत्य है, जिसको कुचलते हुए भगवान शिव को यहाँ पर पे दिखाया गया है। और जो उनके बाएं पैर की मुद्रा है वो भुजंग त्रिशिता मुद्रा दिखाई गई है, जो त्रियोभाव का प्रदर्शन कर रही है। एक तरह से वो बुराई का नाश करते हुए यहाँ पर दिखाए गए हैं। चार हाथ उनके दिखाए गए हैं जो अलग-अलग मुद्रा में हैं। दायां हाथ अभयहस्त मुद्रा में है और एक में उनका डमरू दाएं हाथ में, दूसरे दाएं हाथ में डमरू, जैसा कि मैंने आपको बताया। और उनके एक हाथ में ज्वाला है और एक हाथ डोला हस्त मुद्रा में है, जो कि अभय हस्त से जुड़ा हुआ दिखाया गया है। केश जो है उनके दोनों तरफ फैले हुए हैं और इस पूरी की पूरी नृत्य मुद्रा को एक व्रत रूपी जाला, जो जैसा कि मैंने बताया चारों तरफ जो हमको दिख रहा है ये अग्नि है। तो ज्वाला में बीच में, ज्वाला के बीच में भगवान शिव को नृत्य करते हुए दिखाया गया है। बहुत ज़्यादा फेमस ये नटराज का शिल्प है जो दक्षिण भारत चोल काल में बना है। और हमारा जो कांस्यकालीन मूर्ति शिल्प है उसके अंदर हम सिर्फ एक इसी मूर्ति शिल्प का अध्ययन करते हैं। देवी उमा इस बार हमारे सिलेबस में नहीं है। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।